दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा घटना के बारे में बताऊंगा जो एक तरीके से आपको एटलीस्ट ये समझा देगा कि अमेरिका अपने नेवी के बेड़े को मजबूत रखने के लिए किस तरीके से पैसे को भी पानी के जैसे बहा सकता है। दोस्तों, यहाँ पे अमेरिका के एक ऐसे जहाज का बात मैं करने जा रहा हूँ जो करीबन तीन सौ बासठ मिलियन डॉलर का है, लेकिन अमेरिका के द्वारा खाली एक बार ही इस्तेमाल करके इस जहाज को अपने बेड़े से अलग कर दिया गया। इवन दोस्तों, ऐसा बात भी नहीं है कि ये कोई एक्सपेरिमेंटल जहाज हो या फिर ऐसा बात नहीं कि ये इस श्रेणी का एकमात्र जहाज है। अमेरिका के बेड़े में इस श्रेणी के कई सारे जहाज है, पर फिर भी अमेरिका खाली एक ही ऑपरेशन के बाद ऐसे महंगे तरीन एक जहाज को बेड़े से अलग कर दिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सा है वो अमेरिका के जहाज और क्यों अमेरिका तीन सौ बासठ मिलियन डॉलर खाली एक ऑपरेशन के लिए खर्चा किया और उसके बाद इस पैसे को पूरा पूरी पानी के जैसे बहा दिया। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, अमेरिका की तरफ से हाल ही में अपने एक littoral combat ship मतलब USS Freedom को अपने बेड़े से रिटायर्ड कर दिया गया। आपको जान के हैरानी होगा कि इस जहाज का उम्र खाली तेरह साल था। दो हज़ार आठ में इस जहाज को अमेरिकी बेड़े में कमीशन किया गया था और तेरह साल के बाद सितंबर उनतीस के दिन अमेरिकी नेवी की तरफ से इस जहाज को अपने बेड़े से रिटायर्ड कर दिया गया। और ऊपर से हैरानी का बात तो ये है कि इस जहाज को खाली एक ही बार अमेरिकी नेवी के द्वारा समुद्र में उतारा गया था कॉम्बैट ड्यूटी के लिए। दोस्तों, littoral combat ship मतलब ऐसे जहाज जो कि लाइट वेट मटेरियल से तैयार हो, जिस वजह से जहाज के draft कम हो और ये कम गहराई वाले पानी में भी ऑपरेट हो सके। और दोस्तों, कम गहराई मतलब तट के काफी नजदीक, और तट के काफी नजदीक ऑपरेट कर सकने वाले ऐसे जहाजों को इसी वजह से ही littoral combat ship कहा जाता है। पर दोस्तों, एक तरफ जहाँ पे ये जहाज तट के काफी नजदीक जाके ऑपरेशनों को अंजाम दे सकता है, तो वहीं पे तट के नजदीक ऑपरेट करने के वजह से जहाजों के ऊपर दुश्मन के shore defence system मतलब तटीय रक्षा प्रणाली का वार होने का भी संभावना काफी अधिक होता है। और दोस्तों, बताया जा रहा है कि इस तरीके के खामियों के वजह से जो प्रारंभिक littoral combat ships है, इसे अमेरिका के द्वारा इतने जल्दी डीकमीशन कर दिया गया। दोस्तों, जिस जहाज को अमेरिका के द्वारा डीकमीशन किया गया उसे USS Freedom कहा जाता है और इसके डीकमीशन के सेरेमनी उनतीस सितंबर के दिन कैलिफोर्निया में स्थित सैन डिएगो नेवल बेस में आयोजित किया गया था। दोस्तों, USS Freedom पर दोस्तों आपको जान के हैरानी होगा कि USS Freedom ऐसा पहला littoral combat ship नहीं है जिसे अमेरिकी बेड़े से इतने कम समय में रिटायर कर दिया गया हो। USS Freedom जहाँ पे फ्रीडम क्लास के littoral combat ship है, तो वहीं पे और एक क्लास के littoral combat ship का इस्तेमाल अमेरिकी नेवी के द्वारा किया जाता है, जिसे इंडिपेंडेंट क्लास के littoral combat ship कहा जाता है। और आपको जान के हैरानी होगा कि इसी साल के जुलाई महीने के उनतीस तारीख के दिन इस क्लास के अंतर्गत बनाया गया पहला जहाज मतलब uss independence को भी अमेरिकी नेवी के द्वारा डिकमीशन किया गया था। और दोस्तों, हैरानी का बात तो ये है कि जहां पे USS Freedom को तेरह साल इस्तेमाल किया गया है, तो वहीं पे uss independence को सिर्फ ग्यारह साल इस्तेमाल किया गया था। सोलह जनवरी दो हज़ार दस के दिन इस जहाज को कमीशन किया गया था और लगभग ग्यारह साल के बाद उनतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस के दिन इसे डिकमीशन किया गया। इवन दोस्तों, खाली इतना नहीं बल्कि नेक्स्ट ईयर मतलब दो हज़ार बाईस में अमेरिकी नेवी की तरफ से कम से कम ऐसे और चार जहाजों को रिटायर करने का इरादा बनाया गया है। और आपको सुन के और भी हैरानी होगा कि इनमें से ऐसे भी जहाज़ है जो सिर्फ़ आठ साल इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, बताया जा रहा है कि फ्रीडम क्लास के तीन अन्य जहाज़ 31 मार्च 2022 के दिन रिटायर्ड होगा, जिनमें से यूएसएस फोर्ट वर्थ जो कि 22 सितंबर 2022 के दिन कमीशन हुआ था मतलब सिर्फ़ 10 साल की उम्र में इसे डिकमीशन किया जाएगा। इसके अलावा यूएसएस डिट्रॉइट इससे भी कम उम्र में रिटायर्ड होने जा रहा है। इस जहाज़ को अमेरिकी नेवी में 22 अक्टूबर 2016 के दिन कमीशन किया गया था और दोस्तों, अगर 2022 में इसे रिटायर्ड किया जाता है तो तब इसका उम्र सिर्फ़ छह साल होगा। और यूएसएस लिटिल रॉक तो इससे भी एक साल बाद कमीशन किया गया था मतलब ये सिर्फ़ पाँच साल इस्तेमाल होके ही अमेरिकी नेवी से रिटायर्ड हो जाएगा। इंडिपेंडेंट क्लास से भी एक जहाज़ को 31 मार्च 2022 के दिन डिकमीशन किया जाएगा और दोस्तों ये जहाज़ यूएसएस कोलोराडो है, जिसे कि 5 अप्रैल 2014 के दिन अमेरिकी बेड़े में शामिल किया गया था। मतलब सिर्फ़ आठ साल के इस्तेमाल के बाद ही इस जहाज़ को रिटायर्ड किया जा रहा है। दोस्तों ये जो सभी जहाज़ है, इनमें से फ्रीडम क्लास के हर एक जहाज़ का कीमत तीन सौ बासठ मिलियन डॉलर है, जबकि इंडिपेंडेंट क्लास के हर एक जहाज़ की कीमत करीब करीब 360 मिलियन डॉलर है। दोस्तों फ़िलहाल जो USS Freedom को हाल ही में ही डिकमीशन किया गया है, उसके अगर टोटल तेरह साल के ऑपरेशनल हिस्ट्री को देखा जाए तो आपको जान के हैरानी होगा कि इस जहाज़ को खाली एक ही बार डिप्लॉय किया गया था और वो भी यूएस कोस्ट गार्ड के साथ। दोस्तों ये डिप्लॉयमेंट बेसिकली ईस्टर्न पैसिफिक में कैरिबियन आइलैंड के नज़दीक ड्रग्स स्मगलिंग को रोकने के लिए किया गया था। बाकी के तेरह साल के ज़्यादातर समय इस जहाज़ को आइदर टेस्ट के लिए या फिर क्रू के ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल किया गया है। जब दोस्तों इस जहाज़ को डिकमीशन किया गया, तब भी इस जहाज़ के ऊपर करीबन नौ ऑफिसर और इकतालीस सेलर तैनात थे, जो कि प्लान किया गया कुल संख्या के क्रू के मुकाबले में करीबन दस अधिक थे। दोस्तों इस कैटेगरी के जिन दोनों जहाजों को रिटायर्ड किया गया है मतलब USS Freedom और uss independent, ये बेसिकली बाकी इस कैटेगरी के अन्य जहाजों की तुलना में काफ़ी अलग तरीके से निर्माण किया गया था, जिस वजह से बताया जाता है कि इसके जो कॉम्बैट कैपेबिलिटी है, ये इवन इस कैटेगरी के अन्य जहाजों के तुलना में भी काफ़ी अधिक लिमिटेड है। तो दोस्तों अब बड़ा सवाल ये है कि अगर इन जहाजों को ऐसे बनाया गया था कि ये फ़िलहाल कॉम्बैट कैपेबल नहीं था तो इसे रिटायर्ड करने का क्यों आवश्यकता था? जहाज़ का हल और जहाज़ के स्ट्रक्चर तो अभी भी नया था मतलब इसे अपग्रेड करके या मॉडिफाई करके अमेरिका इस्तेमाल कर सकता था। पर आपको जान के हैरानी होगा कि अमेरिकी नेवी की तरफ़ से हाल ही में जानकारी दिया गया कि ये जो LCS कैटेगरी के पहले चार जहाज़ है, जिनमें कि USS Freedom और uss independence भी शामिल है, इसे मॉडिफाई करने के लिए कम से कम 2.5 बिलियन डॉलर का खर्चा होना है, जो कि लगभग उतना ही अमाउंट है जितने में इन चार जहाजों को फिर से एक बार तैयार किया जा सके। इवन दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि ये जो जहाज़ था, ये कीमत में इतना अधिक तो नहीं था, लेकिन इसके ऑपरेशनल कॉस्ट लगभग लगभग एक डिस्ट्रॉयर के बराबर का था। दोस्तों, एक डिस्ट्रॉयर के मुकाबले में करीब करीब एक तिहाई कीमत में बने हुए मतलब करीबन तीन मिलियन डॉलर में बने हुए USS Freedom के सालाना ऑपरेशनल कॉस्ट करीबन 70 मिलियन डॉलर है, जबकि अमेरिकी नेवी के अर्ली बर्क क्लास के जो डिस्ट्रॉयर है, उसके सालाना ऑपरेशनल कॉस्ट सिर्फ़ 81 मिलियन डॉलर है। ऊपर से ये जहाज़ सही ढंग से हथियारों से भी लैस नहीं है। दोस्तों, जहाज़ के ऑपरेशनल कॉस्ट के, दोस्तों, जहाज़ के ऑपरेशनल कॉस्ट के एक बहुत बड़े कारण के स्वरूप जहाज़ के क्रू को भी देखा जा रहा है। दोस्तों, एक बड़े आकार के जहाज़ होने के बावजूद ऐसे जहाजों को सिर्फ़ 40 क्रू मेंबर के लिए ही बनाया गया है। मतलब जहाज़ के ज़्यादातर मेंटेनेंस के काम जहाज़ को डॉक में लाने के बाद सिविलियन क्रू के द्वारा ही किया जाता। जबकि जहाज़ में अगर अधिक मेंबर तैनात होते हैं तो उनके ऑपरेशनल ड्यूटी के अंतर्गत ही जहाज़ के मेंटेनेंस और इवन छोटे मोटे रिपेयरिंग के काम भी उनके द्वारा संपूर्ण किया जा सकता है। और ये जहाज़ के बढ़े हुए ऑपरेशनल कॉस्ट के भी एक महत्वपूर्ण कारण है। दोस्तों, अमेरिकी कांग्रेस के रिसर्च सर्विस के द्वारा 2019 में एक ऐसे रिपोर्ट को जारी किया गया था जहां पे इस कैटेगरी के जहाज़ के कुछ खामियों के भी ज़िक्र किया गया था। रिपोर्ट में बताया गया कि साल 2004 से लेकर 2019 तक ऐसे जहाजों के कंस्ट्रक्शन के लिए करीबन 30 बिलियन डॉलर अमेरिकी नेवी के द्वारा खर्चा किया गया, जबकि 2021 तक खाली 21 जहाजों को ही सर्विस में लाना संभव हो पाया है, जबकि ओरिजिनल प्लान के मुताबिक 2020 तक ऐसे उनचास जहाजों को अमेरिकी नेवी के बेड़े में शामिल करना था। दोस्तों USS Freedom जहाज़ को एक स्टेल्थ जहाज़ भी कहा जाता है क्योंकि इसे एक बेहतरीन स्टेल्थ डिज़ाइन के साथ बनाया गया है, जबकि जहाजों को बनाने का असल पर्पज ये था कि छिछले पानी में इस जहाज़ के द्वारा दुश्मन के डीजल सबमरीन, स्पीड बोट जैसे हथियारों को काउंटर किया जा सके और साथ में टेररिज्म और नारकोटिक्स जैसे अपराध को भी रोका जा सके। दोस्तों, इस जहाज़ की एक बड़ा खासियत यह है कि जहाज़ में करीबन 40 प्रतिशत एम्प्टी स्पेस है और आवश्यकता पड़ने पे इस स्पेस को तेज गति से भरा जा सकता है, जहां पे जल्द से जल्द वेपन मॉड्यूल जैसे कि एंटी सबमरीन, एंटी शिप और एयर डिफेंस मिशनों के हथियारों को तैनात किया जा सके। इवन जहाज़ में काफ़ी बेहतरीन तरीके के मॉडर्न एवियोनिक सिस्टमों का भी इस्तेमाल किया गया है, जिनमें T R S three D target search radar भी शामिल है, जिसे स्पेशली कोस्टल ऑपरेशनों के लिए बनाया गया है। इसके अलावा दोस्तों, इस जहाज़ में combat S S twenty one combat data system, Argon S T W B R two thousand electronic warfare system और TARMA A S S K W S infrared decoy system भी शामिल है। इवन दोस्तों, ये जहाज़ अपने आकार और अपने ऑपरेशन के मुताबिक काफ़ी बेहतरीन हथियारों से भी तैनात था, जिनमें 57 मिलीमीटर के मार्क 110 नेवल गन भी शामिल था, जो कि 14 किलोमीटर के रेंज में करीबन पर मिनट 220 राउंड के रफ्तार से फायर कर सकता है। इसके अलावा जहाज़ में दो 30 मिलीमीटर के M K forty four Bushmaster two rapid fire cannon और R I M one one six low altitude air defence system भी तैनात है, जिसका रेंज करीब करीब 9 किलोमीटर है। इसके अलावा दोस्तों, जहाज़ में हेलीकॉप्टरों को भी कैरी करने का क्षमता है और रिपोर्टों के मुताबिक ऐसे जहाज़ एम एस सिक्सटी सी हॉक जैसे हेलीकॉप्टर और M Q eight fire scout जैसे अनमैन हेलीकॉप्टरों को भी कैरी कर सकता है, जो बेसिकली दुश्मन के जहाज़, टैंक और मॉडर्न कॉम्बैट मैनेजमेंट सिस्टमों के खिलाफ इस्तेमाल हो सकता है। पर दोस्तों, इन जहाजों के जो सबसे बड़े खामियाँ हैं वो है इन जहाजों के कॉन्सेप्ट ऑफ़ कॉम्बैट, मतलब अमेरिका के द्वारा किस पर्पज में जहाज़ का इस्तेमाल किया जाए। दोस्तों, अमेरिकी नेवी के तरफ़ से LCS प्रोग्राम में सालाना कई बिलियन डॉलर खर्चा कर दिया जाता है, लेकिन अमेरिकी नेवी को अब तक नहीं पता कि ऐसे जहाजों को उसके बेड़े में किस पर्पज में इस्तेमाल किया जाए। इवन भारत या अन्य देशों के जैसे अगर कोस्टल सिचुएशन को देखें तब भी अमेरिका के कोस्टल सिचुएशन इतना खराब नहीं है कि अमेरिका के नेवी को ऐसे जहाजों की आवश्यकता है। दूसरी तरफ अगर कोस्टल डिफेंस को ही देखा जाए तो अमेरिकी कोस्ट गार्ड जैसे ऑर्गेनाइजेशन भी है जिनके द्वारा कोस्टल सिक्योरिटी को मेंटेन किया जाता है। मतलब एक तरीके से अमेरिका के ये littoral combat ship या फिर कहे तो फ्रीडम क्लास और इंडिपेंडेंट क्लास के ये जहाज फिलहाल अमेरिकी नेवी के एक सरदर्द का कारण बना हुआ है और अमेरिकी नेवी इस वजह से ही शायद इन जहाजों को रिटायर कर रहा है ताकि सालाना खर्चा और ना बढ़े। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।